सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से नौ वर्ष की शुभकामनाएँ। आप सभी का 2021 मंगलमय हो और खुशनुमा व्यतीत हो। हाँ दीदी, आज मैं आपको एक नई जानकारी दे रही हूँ। जैसा कि आप जानती हैं कि मैं हर वीडियो में एक नई जानकारी के साथ आपके सामने उपस्थित होती हूँ। आप लोग हर वीडियो को अंत तक देखा कीजिए क्योंकि आधी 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 अधूरी जानकारी खतरे से खाली नहीं। अब आप कुछ भैया ने कुछ कमेंट में कहा है कि दीदी आपकी योजनाएँ हैं भी या आप अपने मन से बताती हो, तो भैया आप जो भी इस बात को कहे हैं वो भी इस वीडियो के माध्यम से ध्यान से सुने कि मेरे मेरे थ्रू जो भी दिया गया है योजना, जी हाँ, मेरे थ्रू जो भी योजनाएँ बताई जा रही हैं वो सौ प्रतिशत सही रहती है। इसमें कोई अपने मन से बनाई हुई योजनाएँ नहीं है। मैं अपने मन से क्यों बताऊंगी आपको, जब कोई रोज़गार मिलेगा ही नहीं। ये मेरी गरीब महिलाओं के लिए है, मेरी गरीब बहनों के लिए है कि वो सब योजनाओं का लाभ उठाएं। मेरा उद्देश्य है कि हर दीदी के पास हर योजनाओं की जानकारी पहुंचनी चाहिए, क्योंकि घर में बैठी हमारी दीदियाँ सिर्फ झाड़ू बर्तन करने में ही रह जाती हैं। उनको कोई योजना आई और चली भी गई उनको पता नहीं लगता। लेकिन जो मेरी अब से दीदियाँ हैं Prerana tv Channel से जुड़ी हैं, उनको हर जानकारी Prerana tv Channel के माध्यम से मैं देती रहूँगी। बस उनका काम है मेरे वीडियो को देखना। अगर देखेंगी तभी तो उनको मालूम होगा कि कौन-कौन सी योजनाएं आ रही हैं और जा रही हैं। हो सके तो दीदी मेरी, जो भी मेरी दीदी जानती होंगी कि इस योजना का पात्र हूँ मैं, लाभ उठा सकती हूँ, वो दीदी मेरी इस योजना का लाभ उठा ले। आप लोग परेशान ना होइए, मेरी हर योजना सौ प्रतिशत सही रहती है। आप हर योजना को देखें अंत तक और उसका लाभ भी उठाए, मेरी यही तमन्ना है। जी हाँ, अब ये एक आ गई नई योजना, यूपी टेलरिंग शॉप। जी हाँ, यूपी टेलरिंग शॉप सिलाई दुकान योजना। ये उन महिलाओं के लिए है जो महिलाएं घर पे बैठी हैं, सिलाई तो आती है लेकिन कुछ कर नहीं पाती हैं क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं है। जी हाँ, दस हज़ार मुफ्त मिलेगा और दस हज़ार का लोन रहेगा, कुल मिला के बीस हज़ार ले सकती हैं। यूपी टेलरिंग शॉप सिलाई दुकान योजना, जी हाँ, लोन रजिस्ट्रेशन 2021। उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जाति के बेरोजगार जो सिलाई कढ़ाई में माहिर हैं, जी हाँ, सिलाई कढ़ाई में माहिर है, उनके लिए एक अच्छी खबर है। उत्तर प्रदेश सरकार ने अनुसूचित जाति के लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक नई योजना बनाई है। इस योजना के तहत जिन भी महिलाओं और पुरुषों को सिलाई का काम आता है, वह अपनी सिलाई की दुकान या टेलर शॉप खोल सकते हैं। इसके लिए सरकार की तरफ से बीस हज़ार रुपये तक की आर्थिक सहायता मुहैया कराई जाएगी। इस योजना को दो नामों से जाना जाता है। पहला है यूपी टेलरिंग शॉप, जी हाँ, और दूसरा है सिलाई दुकान योजना, जी हाँ, सिलाई दुकान योजना। इन दो नामों से जाना जाता है। अगर आप सिलाई दुकान योजना से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी हासिल करना चाहते हैं या इस योजना में आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हमारे साथ अंत तक बने रहना है। क्या है यूपी टेलरिंग शॉप सिलाई दुकान योजना? उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति के बहुत से ऐसे लोगों के ऐसे लोग हैं जो बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहे हैं। ऐसे ही लोगों के लिए यह योजना बनाई गई है। टेलरिंग शॉप योजना में आवेदक को सरकार की तरफ से बीस हजार, जी हाँ दीदी, बीस हजार रुपए की मदद दी जाएगी, जिसके जरिए वह अपनी सिलाई या टेलर की दुकान खोल कर अपना खुद का काम शुरू कर सकते हैं और अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर कर सकते हैं। इनमें से दस हजार रुपए सरकार की तरफ से दिए जाएंगे, वहीं बचे हुए दस हजार रुपए लोन के रूप में दिए जाएंगे, जिस पर किसी तरह का ब्याज नहीं लगेगा। यूपी टेलरिंग शॉप सिलाई दुकान योजना, जी हाँ, सिलाई टेलरिंग योजना में समाज कल्याण विभाग की पारिवारिक लाभ योजना के लाभार्थियों व राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, जी हाँ, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के हक गठित स्वयं सहायता समूह में सिलाई आदि के काम से जुड़े पुरुषों और महिलाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। ध्यान रहे कि यह योजना अनुसूचित जाति वर्ग के गरीब एवं निर्धन लोगों के लिए ही है। लिहाजा अगर आप उत्तर प्रदेश के शहरी इलाके में रहते हैं तो आपकी वार्षिक आय छियालीस हजार अस्सी रुपये से अधिक ना हो। वहीं ग्रामीण इलाके में रहने वाले व्यक्ति, एक बार फिर से सुने, अगर आपकी आपकी वार्षिक आय छियालीस हजार अस्सी रुपये से अधिक ना हो, वहीं ग्रामीण इलाके में रहने वाले व्यक्ति की वार्षिक आय छप्पन हजार चार सौ साठ से अधिक ना हो, तभी आप इस योजना का लाभ उठा पाएँगे। आवेदन की अंतिम तारीख 15 जून 2021। जी हाँ, आवेदन, जी हाँ, आवेदन की अंतिम तारीख 15 जून 2021 तय की गई है। अब जानते हैं इस योजना से जुड़े दस्तावेज, उद्देश्य, लाभ और आवेदन प्रक्रिया। सिलाई टेलरिंग दुकान योजना का उद्देश्य ज्ञात होगी। उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति के बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी सालाना आय बेहद कम है या फिर इस समूह के लोग अधिक मात्रा में बेरोजगार हैं। ऐसे ही गरीब एवं निर्धन लोगों को रोजगार दिलाने और आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए ही इस सिलाई दुकान योजना की शुरुआत की गई है। योजना के जरिए इन्हें इन्हें यह लोग, जी हाँ, इन्हें यह लोग आत्मनिर्भर तो बनेंगे ही, साथ ही यह भी हो सकता है कि यह लोग कुछ समय में अन्य लोगों के लिए रोजगार का माध्यम भी बन जाएं। जी हाँ, यूपी टेलरिंग साफ सिलाई दुकान योजना का लाभ योजना के जरिए आर्थिकी, जी हाँ, योजना के जरिए आर्थिक रूप से कमजोर अनुसूचित जाति के लोग को रोजगार मिलेगा और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्हें बीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जिसमें से दस हजार लोन के तौर पर दिया जाएगा, लेकिन इस पर कोई ब्याज भी नहीं देना है। जी हाँ, इस पर कोई ब्याज देने की आवश्यकता नहीं होगी। राज्य के ऐसे गरीब जो सिलाई के कामकाज में निपुण हैं लेकिन पैसा ना होने की वजह से असहाय हैं, उन्हें इसका लाभ मिलेगा। कामकाज की तलाश में लोगों को राज्य से दूर जाने की आवश्यकता नहीं होगी। जी हाँ, आवश्यकता नहीं होगी, वह अन्य लोगों के रोजगार का भी कारण बनेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दे दीदी। आपके लिए ही हर वीडियो मेरे थ्रू रहता है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पंचसूत्र का पालन करके स्वयं सहायता समूह को चलाती रहें और रोजगार को बढ़ाती रहें। <coughs> मेरे हर वीडियो का माध्यम है आप सभी को आगे ले जाना। खुद भी बढ़ो, दूसरों को भी बढ़ाओ, गरीबी भगाओ, गरीबी भगाओ। दीदी आप सभी से इस समय मेरे वीडियो को जो देख रहे हैं उनसे निवेदन करूंगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करते रहें, क्योंकि हर दीदी को रोज़गार से जोड़ना हमारा काम है। आज की वीडियो में ही धन्यवाद।